अगर आप ये कह रहे हो कि एग्जाम पोस्टपोन हुआ या नहीं हुआ, तो बच्चों मैं आपसे सिर्फ एक ही बात कहूंगा कि आप पोस्टपोन करते करते रह जाओगे और जिनको एग्जाम निकालना है वो टाइम पे एग्जाम की तैयारी करेगा और टाइम पे एग्जाम दे के आएगा, और पोस्टपोन वाले भी उसी टाइम पे एग्जाम दे के आएंगे, और बेटा आप रह जाओगे और जिसने पोस्टपोन सोचा तक नहीं था वो लग जाएगा, वो वर्दी पहन जाएगा, आप फिर भी किसी का कोर्स खरीद रहे होगे। तो बच्चों ऐसा अफवाहें हर बड़े एग्जाम के लिए उड़ती हैं। 40-45 लाख बच्चे हैं तो कम से कम पोस्टपोन चिल्ला के 5-7 लाख बच्चों को तो डिस्टर्ब किया ही जा सकता है। तो वो जो कहीं ना कहीं कंपटीशन, ऐसा लोगों की मनोवृत्ति पहले से बनी हुई है कि ऐसा चिल्लाएंगे तो लोग अपनी तैयारी से हट जाते हैं और हमारा फायदा हो जाएगा, कम पे मेरिट चली जाएगी। बच्चों ये होता है, ये एक्चुअल है, कंपटीशन इसी चीज को कहते हैं, दूसरे को गिराकर ऊपर बढ़ना। ऐसे ही दूसरा कम होगा, मेरे उतने भी आगे मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि मुझे तो पता है ना पोस्टपोन नहीं होगा। बेटा दिल्ली पुलिस में अगर आपको बता दूं 27 नवंबर 2020 का एग्जाम हुआ था, और बच्चों इतना अगर बोलूं नवंबर के शुरुआत में इतनी अफवाहें उड़ी थी, 1 नवंबर के आसपास इतनी अफवाहें उड़ी थी कि दिल्ली पुलिस तो पोस्टपोन हो गया, कोरोना की जब पहली लहर चल रही थी, अभी कोई और पहला ही एग्जाम होना था लगभग बड़ा एग्जाम तो कोरोना के बाद। अब बच्चों वहां इतनी अफवाहें, हो ही नहीं सकता एग्जाम, हो नहीं सकता, नोटिफिकेशन निकाल दिए लोगों ने, कैसे झूठे। और बच्चों एग्जाम बिल्कुल एग्जैक्टली 27 नवंबर को हुआ, और admit card कब आए? 23 तारीख को, 22 तारीख को। और 23-22 को वो लोग तैयार ही नहीं थे जो पोस्टपोन कह रहे थे, और दूसरी जगह भी प्रचार कर रहे थे कि मैंने नोटिफिकेशन देखा, और हम लगातार बता रहे थे वो फेक है, लगातार बताया बच्चों को, पर बच्चे तो मान लेते ना भाई ऐसा कोई फेक काम क्यों करेगा। बच्चों ये होता है। तो मैं आपसे कह रहा हूं कि आपकी कोई भी बात, कोई भी खबर इस तरह की अब तक है ही नहीं कि एग्जाम पोस्टपोन होगा या हुआ है या होने की कोई संभावना है। बस एक बात याद रख लेना, 16 नवंबर वो डेट है और नवंबर की डेट का रिकॉर्ड रहा है, एसएससी बदलता नहीं है क्योंकि दिल्ली पुलिस भी नहीं बदला था बच्चों। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आगे से इस चैनल पे तो क्वेश्चन नहीं करेंगे कि एग्जाम पोस्टपोन हुआ या नहीं, वरना मुझे बहुत बुरा लगेगा बच्चे कि आप पढ़ने आते ही नहीं हो। ठीक है, आप एग्जाम एग्जाम चिल्लाते हो बस और कुछ नहीं करते।